हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू स्टडी टॉक्स आइम परिशा पटेल फ्रेंड्स आपको पता ही होगा कि नीट 2019 की एक्जाम को अब 40 दिन से भी बहुत कम दिन बाकी है तो इस एक मन्त में नीट एक्जाम की कैसे प्रिप्रेशन करें तो इसके पहले बस 30 सेकंड्स में मैं आपको इसका बेजिक्स बता दू कि एक्जाम कब है और इसकी पेपर स्टेल क्या है फ्रेंड्स इसमें टोटल 4 सेक्शन है एक है केमिस्ट्री एक है फीजिक्स एंड थर्ड एंड फोर्थ दोनों बायोलजी से है इच वन है 45 एक्वेशन्स मतलब टोटल 45 इंटो 4 इस इक्वल टू 180 एक्वेशन्स होगे ये सारे की सारे MCQ बेज़्ट होंगे एक MCQ का 4 मक्स सो टोटल 720 मक्स का पेपर होगा और एक खास बात फ्रेंड्स कि इसमें नेगेटिव सिस्टम भी है अगर एक आंसर गलत हुआ तो माइनस 1 होगा और सही हुआ तो प्लस 4 और जिसकी आंसर अपने नहीं दिये स्किप कर दिये उसका कुछ भी नहीं मिलेगा ये कोई भी मक्स नहीं कटोगा टोटल 3 आवर्स का ये पेपर होगा यानि की 180 मिनिट्स में 180 एक्वेशन्स और टाइम तो आपको पता ही ये 2 to 5 का है फ्रेंट्स ये तो हुई पेपर स्टाइल और मार्किंग की बात अब बात करते हैं कि कैसे प्रिपरेशन करें और किस टाइप के एक्वेशन्स पूछे जाते हैं तो फ्रेंट्स इसमें 11 और 12 दोनों स्टांडर के चैप्टर के सीलेबस में से कोई भी एक्वेशन्स पूछे जाते हैं सबसे पहले फीजिक्स की बात करें और पास्ट येर के पेपर्स को देख की एनलाईज करें तो ये comparatively बाकी के दो सब्जेक्स से थोड़ा इजी है फ्रेंट्स फीजिक्स में मिकेनिजम टॉपिक सबसे ज्यादा इंपोर्टन्ट है और इसका एक्जाम में मार्क्स के पॉइंट अफ्यू से ज्यादा वेटेज है हाँ easy है पर lengthy है क्योंकि इसमें ज्यादा calculations वाले questions पूछे जाते है तो वो थोड़ा आपका ज्यादा time लेगा तो आपको physics के section को attend करते time पे थोड़ी सी speed रखनी पड़ेगी अब next है chemistry chemistry quite difficult है पेपर में फ्रेंट्स chemistry में organic chemistry के ज्यादा questions पूछे जाते हैं इन organic chemistry के comparison में और फ्रेंट्स अगर past के paper देखे तो इसमें chemical bonding के questions का weight is ज्यादा है तो ये topic अच्छे से prepare करिए फ्रेंट्स यहाँ पे मैं importance की बात कर रही हूँ ऐसा नहीं है कि बाकी का नहीं करना है सब कुछ करना है पर ये topic अप अच्छे से prepare करके जाएए और अब बात करते हैं biology की फ्रेंट्स इसमें दो sections है botani and zoology दोनों में से questions आते हैं इसमें फ्रेंट्स human, physiology and genetics ये दोनों topic important है exam में इसका ज्यादा weightage है तो फ्रेंट्स यही हमने तीनों subjects की बात कर ली बट एक खास बात कि ज्यादातर questions NCRT में से आते हैं तो आप कोई भी reference book भले ही करो but NCRT के questions करना मत बूलिए so all the best for the 5th May 2019 and best reading and do it well friends life हमें अच्छा मौका देती है so उसका best use करे and prove yourself that you can do it I hope कि सब tips and information आपको बहुत ही help में आए and अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे like करे, comment करे और share करे ताकि आपके friends को भी help में आशके subscribe to my channel StudyTalks for more useful videos thank you so much for watching this video